मुझे बताते हुए खुश्य हो रही है कि मेरा युवा भारत के लगब देड़ तरोड युवा वेच्छत भारत के विजन से जूडने के लिए आगे आए हैं माने खुश्य हमती जी आपने पंद्रागस दोजार चौबीस को देश के अपने समोगन में एक बार फिर जन जन में इस अभ्यान को और आगे ले जाने की उर्जा भड़ी जन भागे दारी की आपने चर्चा की और सच्छता की चर्चा हो सच्छता के संदर्व में एक उसरे को रोपने तोकने कत्रफ का प्यास चलता रहे मैं समझता हूँ कि यह भारत के अंदर आयूँ ही नई चेत्ना का प्तिव बंद्र है इसलिए इस बार सच्छताई सेवा दोजाब चौविस का तीम सवहाव सच्छता, संस्कार सच्छता इस पर जो दिया गया है माने पर्दामत्री जी आप ही के मारवशन से शुरू हुए सच्छ भारत जोश के आज दिन पर मैं आपको दन्यवान करता हूँ कि आपके नेतरतों में पते भारत वासी भारत की परष्टों सवच्छत स्वस्थ और इच्छत भारत जाने के लिए पतिवत हैं बाद बोच्छता थार्दी धिनेवाद मारणे मंत्रीची, देवी और सच्छनों, सवच्छता को शेहरों से लेकर ग्रामीर्स तर सक आकार देने के लिए सरकार द्वारा समय समय पर कई तरह के प्रोजेक्स लॉंच किये गए हैं आज मानने प्रधाय मंत्रीची के कल कमनों द्वारा सवच्छता से जुड़े कई महत्वण परियोजनाओं का उद्खादिल एवं जिला न्यास किया जाएगा जिनमें शामिल हैं शेहरी बुन्यादी धांचे को बढ़ाकर और शेहरों में जीवन की गुणवत्तम सुधार करते हुए सतत शेहरी विकास को बढ़ावा देने वाले अजल मिशन फॉर रेजुविनेशन और अर्बन चांस्वरमेशन यानि अमृत तखा अमृत 2.0 के तहे 6825 करोड की 109 परि शिष्ट से बायोगास और जेलिक खाद बनाकर ग्रामेशन भारत की सम्रिधी की राह तयार कर रही 1332 करोड की लागत वाली पंद्रां गोबर्धन परियोचनाए अब मैं मानने मिधार मंत्रीजी से विनम्र अनुरोद करती हूं कि कृप्या रिमोट का बटन दबाकर इन प अमरत मिशन भारत सरकार का पहला वाटर फोकस्ट मिशन दो हजार पंद्रह में 500 शहरों से शुरू हुआ जिससे एक करोड़ नवासी दाग घरों को नल से स्वच्छ जल बिला और एक करोड़ से तालीस लाग से अधिक सी बरेच करेक्शन किये गए इससे शहरी जल कबरेच और तालीस प्रतिशन से पढ़कर सतर प्रतिशन हो गया। अमरत टू पॉइंटों के तहट देश में लगभग दो करोड़ नए टैप कनेक्शन और आथख़ार एमेलडी कपैसिटी के साथ लगभग देड़ करोड़ नए सी बरेच कनेक्शन दिये जा रहे हैं। जलाशेय का शिला नियास एवं राष्ट्र को सबरबड़ किया गया है। इससे करीब साथे बारहा लाग से अथे घरों पुलाब मिलेगा। सुएच्ट्रीट्मेंट प्लांट की परियोजनाओं का धिर्मान पूरा हो चुगा है। आज माननीय प्रथान मंत्री श्री नरेंड मोधीची ने इन पांच परियोजनाओं का दोगार पांड़ किया। परिगी और श्थानीय निवासी इससे नाभान दिठोंगे। पांड़ा गानवीजी के स्वच्छता से समाज के निकास के स्वप्न को साधार करते हुए। प्रथान मत्री श्री नरेंड मोधीची के मित्रित्व में भारत सरकार अब गब्रेस्ट पायोगैस के माफ्यक से स्वच्छ पूर्जा की ओर बढ़ रही है। पहले से स्वच्छ पूर्जा को कम हो ही रहा है। साथ ही यहीर क्षेत्रों में रोजगार के अफसर भी बढ़ रहे है। भारत सरकार ने गब्रेस्ट पायोगैस दियों के लिए कई महत्वों कलब रठाएं है। इसे देश में स्वच्छ पूर्जा को बढ़ावा विकाहा है। प्रधान मंत्रीजी के स्वच्छता के अख़वार में संकर्द की जो मशाल प्रच्वलित है उससे समझ देश्वासियों को एक जूट कर दिया है। आज की सु अफसर पर स्वाच्छ भारत के प्रणेता, स्वाच्छ भारत के प्रवर्तत, मानने प्रधान मंत्री जी से मैं अत्यांत आदर्भाव से विनधी करती हूँ, कि करपे आपने आशी बच्छनों से हमें अनुब्रिहीत करें, हमारा माल दर्शन करें, मानने प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी जेंद्रिय मंत्री मंत्र के दरें सहयोगी स्रिमान मनोह नलाल जी स्री आरपातिल जी तोखन साहु जी राजबुषण जी अन्य सभी महान उगाओ देवियो और सज्जिनो जिस भारत का सपना गांधी जी और देश की महान विभूतियों ने देखा था वो सपना हम सब मिल करके पूरा करें आज का दीन हमें ये प्रेरणा देता है साथियों अज दो अक्तुबर के दीन मैं करतव्य बोध से भी भरा हुआ हूँ और उतना ही भावुग भी हूँ आज स्वच्च भारत मिशन को उसकी यात्रा को दस साल के मुकाम पर हम पहुँच चुके हैं स्वच्च भारत मिशन की यात्रा करोणों भारत वासियों की अटूट प्रतिवध्धता का प्रतीक है बीते दस साल में कोटी कोटी भारतियों ने इस मिशन को अपनाया है अपना मिशन बनाया है इसे अपने जीवन का हिस्सा बनाया है मेरे आज की दस साल की इस हात्रा के पड़ाव पर मैं हर देशवासी हमारे सफाई मित्र हमारे धर्मगुरू हमारे खिलाडी हमारे सेलिब्रिटीज एंजियोज मिडिया के साथ ही सभी की सराना करता हूँ भूरी भूरी प्रसंसा करता हूँ आप सभी ने मिलकर स्वच्य भारत मीशन को इतना बड़ा जन आंदोलन बना दिया मैं राष्टपती जी उपराष्टपती जी पूर्व राष्टपती जी पूर्व उपराष्टपती जी उन्होंने भी स्वच्चता की ही सेवा इसका अकम्य ससरमदान किया देश को बहुत बड़ी प्रेना दी मैं आज राष्टपती उपराष्टपती महोदय का भी रदय से अभिन्हंदन करता हूँ धन्यवाद करता हूँ आज देश भर में स्वच्चता से जुड़े कारकम हो रहे है लोग अपने गाउं को शहरों को महलों को चाल हो फ्लैट्स हो सुसाइटी हो स्वयम बड़े आगुरह से सापसफाई कर रहे हैं अनेक राज्यों के मुख्यमंत्री मंत्री गान और दूसरे जनप्रति निदी भी इस कारकम का हिस्सा बने इस कारकम का नेत्रुत्व किया बीते पक्वाडे में मैं इसी पक्वाडे की बात करता हूँ देश भर में करोरों लोगों ने सच्छताही सेवा कारकमों में हिस्सा लिया है मुझे जानकारी दी गई कि सेवा पक्वाडा के पंदरा दिनों में देश भर में 27 लाग से ज़्यादा कायरकम हुए जिन में 28 करोर से ज़्यादा लोगों ने हिस्सा लिया निरंतर प्रयास करके ही हम अपने भारत को स्वच्छ बना सकते हैं मैं सभी का पत्ते भारतिय का हार दिक आभार व्यक्त करता हूँ साथियों आज के इस महत्मपुर्ण पड़ाव पर आज स्वच्छता से जुड़े करीब दस हजार करोड रुपय के प्रोजेक्स की भी शुरुवात हुई है मिशन अमृत के तहट देश के अनेक शहरों में वाटर और सीवेज ट्रिक्मेंट प्लांट बनाई जाएंगे नमामी गंगे से जुड़ा काम हो या फिर कच्चरे से बायोगेश पैदा करने वाले गोबरधन प्लांट ये काम स्वच्च भारत मिशन को एक नई उचाई पर ले जाएगा और स्वच्च भारत मिशन जीतना सफल होगा उतना ही हमारा देश ज्यादा चमकेगा साथियों आज से एक हजार साल बाद भी जब 21 सदी की भारत का अध्यन होगा तो उसमें स्वच्च भारत अभियान को जरूर याद किया जाएगा स्वच्च भारत इस सदी में दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे सफल जन भागिदारी वाला जन नेत्रुत्व वाला जन अंदोलन है इस मिशन ने मुझे जनता जनार्दन की इश्वर रुपी जनता जनार्दन की साक्षात उर्जा के भी दर्शन कराए है मेरे लिए स्वच्च ताये जन शक्ति के साक्षात का पर्व बन गया है आज मुझे कितना कुछ याद आ रहा है जे अभियान शुरू हुआ है कैसे लाखों लाख लोग एक साथ सफाई करने के लिए निकल पड़ते थे शादी व्यां से लेकर सार्व जनिक कारकमों तक हर जगह स्वच्चता का ही संदेश छागया कहीं कोई बूढ़ी मां अपनी बक्रियां बेच कर सवचालय बनाने की मुहिम से जुड़ी किसी ने अपना मंगल सुत्र बेच दिया तो किसी ने सवचालय बनाने के लिए जमीन दान कर दी कहीं किसी रिटायर्ट टीचर ने अपनी पैंशन दान दे दी तो कहीं किसी फोजी ने रिटायर्मेंट के बाद मिले पैसे स्वच्चता के लिए समर्पित कर दी है अगर ये दान किसी मंदिर में दिया होता किसी और समारों में दिया होता तो शयद अखबारों के हेडलाइन बन जाता और सबतां भर उसकी चर्चा होती लेकिन देश को पता होना चाहिए कि जिनका चहरा कभी टीवी पे चमका नहीं है जिनका नाम अखबारों की सुर्खियों पर कभी चपा नहीं है ऐसे लक्षावद ही लोगों ने कुछ नो कुछ दान करके चाहे वो समय का दान हो या संपत्ति का दान हो इस आंदोलन को एक नई ताकत दी है उड़ जादी है और ये ये मेरे देश के उस चरीतर का परीचे करवाता है जब मैंने सिंगल यूज प्लास्टिक को छोड़ने की मात ती तो करोरों लोगों ने जूट के बैग और कपड़े के थेले निकाल करके बाजार में खरीजी करने के लिए जाने की परंपरा शुरू की और मैं उन लोगों का भी आभारी हूँ वरना मैं प्लास्टिक सिंगल यूज प्लास्टिक बंद करने की बात करता तो हो सकता था प्लास्टिक इंडस्टि वाले आंदोलन करते भूखरताल पर बैठते नहीं बैठे उन्होंने सयोग किया हार्तिक नुक्षान भोगा और मैं उन राजनीतिक दलों का भी आभार वेक्त करता हूं जो भी शायद निकल परते कि देखिए मोधी ने सिंगल यूज प्लास्टिक बरके यह हजार लोगों का रोजगार खतम कर दिया पता नहीं क्या क्या कर देते मैं उनको भी आभार मानता हूं कि उनका इस बात पर ध्यान नहीं गया वो संदय इसके बाद चला जाए साथिये इस आंदोलन में हमारा फिल्म जगत भी पीछे नहीं रहा कमर्शियल हीत के बजाएं फिल्म जगत ने स्वच्छता के संदेश को जन्रता तक पहुंचाने के लिए फिल्में बनाई इन दस सालों में और मुझे तो लगता है कि विशय को एक बार करने का नहीं है यह पीजी दर पीजी हर पल हर दिन करने का काम है और यह जब मैं कहता हूँ तो मैं उसको जीता हूँ अब जैसे मन की बात की याज कर लें आपन अपर लोग मन की बात की और देश्वास हैं मन की बात में मैंने करीब करीब आट सो बार स्वच्छता की विशय का जिक्र किया है लोग लाखों की संख्या में चिछियां भेजते हैं लोग स्वच्चता के प्रयासों को सामने लाते रहें साथियों आज जब मैं देश और देश वासियों की इस उपलब्दियों को देख रहा हूं तो मन में ये सवाल भी आ रहा है कि जो आज हो रहा है वो पहले क्यों नहीं हुआ स्वच्चता का रास्ता तो मात्मा गांधी जीन हमने आजहादी के आंदोलन में ही दिखाया था दिखाया भी था शिखाया भी था फिर ऐसा क्या हुआ कि आजहादी के बाद स्वच्चता पर बिल्कुल ध्यान ही नहीं दिया गया जिन लोगों ने सालों साल गांधी जी के नाम पर सत्ता के रास्ते ढूंडे गांधी जी के नाम पर वोट बटो रहे हैं उन्होंने गांधी जी के प्रिय विशय को भुला दिया उन्होंने गंदगी को सौचाले के अभाव को देश की समच्या माना ही नहीं ऐसा लग रहा है जैसे उन्होंने गंदगी को ही जिन्दगी मान लिया नतीजा यह हुआ कि मजबूरी में लोग गंदगी में ही रहने लगे गंदगी रूटीन लाइप का हिस्सा बन गई समाज जीवन में इसकी चर्चा तक होनी बंद हो गई इसलिए जब मैंने लाल के ले की प्राचीर से इस विषय को उठाया तो देश में जासे तुफान खड़ा हो गया कुछ लोगों ने तो मुझे ताना दिया कि सोचा लए और साप सफाई की बात करना भारत के प्रधान मंत्री का काम नहीं है ये लोग आज भी मेरा मजाग उड़ाते हैं लेकिन साथियों भारत के प्रधान मंत्री का पहला काम वही है जिससे मेरे देश वासियों का सामान जन का जीवन आसान हो मैं भी अपना दाई तो समझ कर मैंने टोइलेट्स की बात की सेनेटरी प्रेट्स की बात की और अज हम इसका नतीजा देख रहें साथियों दस साल पहले तक भारत की साथ प्रतिशत से जाजा आवादी खुले में सौच के लिए मजबूर थी यह मानव गरीमा के विरुद्ध था इतना ही नहीं यह देश के गरीब का अपमान था दलीतों का आधिवास्यों का पीषणों का इनका अपमान था जो पीडी दर पीडी निरंतर चला रहा था सौचाना इन्द होने से सबसे ज़्यादा परेशानी हमारी बहनों को बेटियों को होती थी जर्द और पीडा सहन करने के अलावा दिन भर परेशानी जेलती थी और रात में भार जाती थी तो उनकी सुरक्षा से जुड़े गंबीर खत्रे होते थे यहां तो सुवे सुर्योदे के पहले जाना पड़ता था ठंड हो वर्षा हो जो पीडी दर पीडी करोडो माता है हर दिन इस मुसिबत से गुजरती थी खुले में सोच के कारण जो गंबीर होती थी उसने हमारे बच्चों के चीमन को भी संकट में डाल रखा था बाल मृत्यू का एक बड़ा कारण ये गंदगी भी थी गंदगी की बज़े से गाउं में शहर के अलग-अलग बस्तियों में बिमारिया फैलना आम बात थी साथियों कोई भी देश ऐसी परिस्तिती में कैसे आगे बढ़ सकता है और इसलिए हमने तय किया कि ये जो जैसा चल रहा है वैसा नहीं चलेगा हमने इसे एक राष्ट्रिय और मानिविये चनोती समझ कर इसके समाधान का अभियान चलाया यहीं से स्वच्छ भारत मिशन का बीज बढ़ा ये कारकम ये मिशन ये अंदोलन ये अभियान ये जन जागरन का प्रयास पीड़ा की कोक से औरो भारतियों ने कमाल करके दिखाया देश में बारा करोर से अधिक तॉयलेट बनाए गए तॉयलेट कबरेज का दायरा जो चारीस परसन से भी कम था वो शत प्रतीशत पहुंच गया साथियों स्वच्छ भारत मिशन से देश के आम जन के जीमन पर जो प्रभाव पड़ा है वो अनमोल है हाल मैं एक प्रसिद्ध आंतरास्तिय जनरल की स्टड़ी आई है इस स्टड़ी को International Food Policy Research Institute Washington USA University of California और Ohio State University के वेज्ञानिकों ने मिलकर के स्टड़ी किया है इसमें सामने आया है कि स्वच्छ भारत मिशन से हर बर साट से सत्तर हजार बच्चों का जीवन बच रहा है अगर कोई ब्लड डोनेशन करके एक बच्च की किसी एक की जीन्दगी बचा दे न तो भी वो बहुत बड़ी खटना होती है हम सफाही करके उड़ा खच्चरा हटा करके गंदगी मिटा कर साट सब्तर हजार बच्चों की जीन्दगी बचा पाएं इससे बड़ा प्रमात्मा का आशिरवाद क्या होगा कि ड़्यू एचे के मुताबिक कि 2014 और 2019 के बीश कि तीन लाख जीवन बचे हैं जो डाइरिया के कारण हम खो देते थे मानो सेवा का है यह धर्म बन गया साथियों यूनिसेप पी रिपोर्ट है कि घर में टॉइलेट बनने के कारण अम 90% से ज़्यादा महला आएं खुद को सुरक्षित मैसूस कर रही है महलाओं को इंफेक्शन से होने वाली बिमारियों में भी स्वच्छ भारत मीशन की विजह से बहुत कमी आई है और बात सिर्फ इतनी ही नहीं है लाखो स्कुलों में लड़कियों के लिए अलग टॉइलेट्स बनने से ड्रोप आउट रेट कम हुआ है यूनिसेप की एक और स्टडी है इसके मुताबिक साफ सभाई के कारण गाउं के परिवार के हर साल आउस्टन पच्चास हजार रुपिय बच रहे हैं पहले आए दिन होने वाली बिमारियों के कारण ये पैसे इलाज पर खर्च होते थे या तो काम धंदा न करने के कारण आएक खतम हो जाती थी बिमारी में जाने ही पाते थे साथियों स्वच्छता पर बल देने से बच्चों का जीवन कैसे बचता है मैं इसका एक और उदहार देता हूं कुछ साल पहले तक मिडिया में लगातार ये ब्रेकिंग लूज चलती थी कि गुरकपूर में दिमागी बुखार से उस पूरे इलाके में दिमागी बुखार से सेंकडों बच्चों की मौत ये खबरे हुआ करते थी लेकिन अब गंद की जाने से स्वच्चता आने से ये खबरे भी चली गई गंद के साथ क्या-क्या जाता है ये देखिए इसकी एक बहुत की बड़ी बजय स्वच्च भारत मीशन से आई जन जागरुती ये साफ सफाई है साथियों स्वच्चता की प्रतिष्ठा बदने से देश में एक बहुत बड़ा मनोवज्ञानिक परिवर्तन भी हुआ है आज मैं इसकी चर्चा भी आवश्चक समझता हूं पहरे साफ सफाई के काम से जो ये लोगों को किस नजर से देखा जाता था हम सब जानते हैं एक बहुत बड़ा वर्थ था जो गंदकी करना अपना अधिकार मानता था और कोई आकर के सचता करें जो उसकी जिम्यवारी मान करके अपने आपको बड़े अहंकार में जीते से उनके सम्मान को भी चोड़ पहुचाते थे लेकिन जब हम सब सचता करने लग गए तो उसको भी लगने लगा कि मैं जो करता हूं वो भी बड़ा काम करता हूं और ये भी अब मेरे साथ जूड़ रहे हैं बहुत बड़ा मनोवे ज्यानिक परिवर्तन करकर के सामान ये परिवार साथ सभाई करने वाले को मान सम्मान मिला उनको गर्वे को महसूस कराया और वो आज अपने आपको सम्मान के साथ हमें देख रहा है कि गर्व इस बात का कि वो भी अब मानने लगा हैं कि वो सिर्प पेट भरने के लिए करता है इतना ही नहीं है वो इस राष्ट को चमकाने के लिए भी ये कड़ी महनत कर रहा है यानि स्वच्य भारत्य व्यान ने लाखों सभाई मित्रों को गवरोग दिलाया है हमारी सरकार सभाई मित्रों की जीवन की सुरुच्षा और उन्हें गरिमा पूर्ण जीवन देने के लिए प्रतिबद्ध है हमारा ये भी प्रयास है कि septic tanks में manual entry से जो संकत आते हैं उनको दूर किया जाए इसके लिए सरकार private sector और जनता के साथ मिलकर काम कर रही है कई नए-ने start-up आ रहे हैं नए-ने technology लेके आ रहे हैं साथियों स्वच्च भारत अभ्यान सिरफ साप सफाई का ही प्रोग्राम है इतना भड़ नहीं है इसका दाइरा व्यापग रूप से भड़ रहा है अब स्वच्चता संपन्यता का नया रास्ता बन रहा है स्वच्च भारत अभ्यान से देश में बड़े प्यमाने पर रोजगार भी बन रहे हैं बीते सालों में करोडों टॉयज़ेत बनने से अनेक सेक्टर्स को फायदा हुआ वहां लोगों को नोकरिया मिली गावों में राज मिस्त्री प्लंबर लेबर ऐसे नेक साथियों को नए अवसर बिले यूनिसेफ का अनुवान है कि करीब करीब सवा करोण लोगों को इस मीशन की वज़े से कुछ नकुछ आर्थिक लाब हुआ कुछ नकुछ काम मिला है विशेश रुप से महिला राज मिस्त्रियों की एक नई पीड़ी इस अभियान की देन है पहले महिला राज मिस्त्री कभी दाम नहीं सुना था इन दहिनों महिला राज मिस्त्री आपको काम करती नजर आ रही है अब क्लीन टैक्स से और बहतर नोक्रिया बहतर अवसर हमारे नहुजवानों को मिलने लगे है आज क्लीन टैक्स से जुड़े करीब कि फानर स्ट्रफ रजिस्टर हैं करें वेस्ट के क्लेक्षेन और ट्रांसपोर्रेशन में हो पानी के रियू और रिसेक्लिंग में हो ऐसे अनेक ऑसर कि वोटर एंड शैनिटेशन के सेक्टर में बन रहे हैं एक अनुमान है कि इस दसक के अंत तक इस सेक्टर में 65 लाख नई जौस बनेगी और इसमें निश्चित तौर पर स्वच्छ भारत मिशन की बहुत बड़ी भूमिका होगी स्वच्छ भारत मिशन ने सरकुलर एकानामी को भी नई गति दी है गर से निकले कच्रे आज कंपोस्ट बायो गैस बिजली और रोड़ पर बिचाने के लिए चारकॉल जैसा सामान बना रहे है आज गोबर्जन योजना गाव और शहरों में बड़ा परिबर्तन ला रही है इस योजना के तहट गावों में सैंक्रो बाय गॉस प्लांट लगाए जा रहे है जो पशुपालन करते हैं किसान कभी कभी उनके लिए जो पशुप रुद्ध हो जाता है उसको समालना एक बहुत बड़ी आर्थिक बोज़ बन जाता है अब गोबर्धन योजना के कारण वो पशुप जो दूद्ध भी नहीं देता है या खेत पे काम भी नहीं कर सकता है वो भी कमाई का साधन बन सके ऐसी संभावना इस गोबर्धन योजना में है इसके अलावा देश में सेंकडों सीबीजी प्लांट भी लगाये चाच चुके हैं आज ही कई नए प्लांट का लोकार्पन हुआ है नए प्लांट का सेलानयास किया गया है साथ क्यों तेजी से बदलते हुए इस समय में आज हमें सच्छता से जुड़ी चुनोतियों को भी समझना जानना ज़रूरी है जैसे जैसे हमारी एकोनोमी बढ़ेगी शहरी करान बढ़ेगा वेस जनरेशन की संभावनाए भी बढ़ेगी कुड़ा कच्रा जादा निकलेगा और आजकल जो एकोनोमी का एक मोड़े है यूज एन थ्रो वो भी एक खाण बनने वाला है नए नए प्रकार के कुड़े कच्रे आने वाला है इलेक्टोनिक वेस्ट आने वाला है इसलिए हमें फ्यूचर की अपनी स्ट्रेटेजी को और भैतर कर रहा है हमें आने वाले समय में कंस्ट्रक्शन में ऐसी टेकनोलोजी डेवलोग करनी होगी जिससे रिसाइकल के लिए सामान का ज़्यादा उप्योग हो सके हमारी जो कॉलोनिया है हमारी जो हाउसिंग है कॉंप्लेक्सिज है उनको हमें ऐसे डिजैन करना होगा कि कम से कम जीरो की तरह हम कैसे पहुँचे हम जीरो कर पाये तो बहुत अच्छी बात है लेकिन कम चे कम अंतर बचे जीरो से हमारा प्रयास होना चाहिए कि पानी का दुरुप्योग ना हो और वेस्ट पानी को ट्रीट करके इस्तिमाल किने के तरीके सहज बनने चाहिए हमारे सामने नमामी गंगे अभ्यान का एक मोडल है इसके कारण आज गंगाजी कहीं अधिक साफ हुई है अमरत मिशन और अमरत सरोवर अभ्यान से भी एक बहुत बड़ा परिवर्तन आ रहा है यह सरकार और जन्भागी दाजी से परिवर्तन लाने के बहुत बड़े मोडल है लेकिन मैं मानता हूँ सिर्फ इतना ही काफी नहीं है बॉटर कंजर्वेशन बॉटर ट्रीटमेंट और नदियों की साथ सभाई के लिए भी हमें निरंतर नई टेक्नोलोजी पर निवेश करना है हम सब जानते हैं कि स्वच्चता का कितना बड़ा संबन्द तूरिजम से हैं और इसलिए अपने परियटक सलों अपने आस्था के पवित्र स्थानों हमारी धरोहरों को भी हमें साप सुत्रा रखना है साथियों हमने स्वच्चता को लेकर इन दस वर्सों में बहुत कुछ किया है बहुत कुछ पाया है लेकिन जैसे गंदगी करना ये रोज का काम है वैसे स्वच्चता करना भी रोज का ही काम होना ही चाहिए ऐसा कोई मनुष्य नहीं हो सकता है प्राणी नहीं हो सकता है तो ओ कहे कि मेरे से गंदगी होगी नहीं अगर होनी है तो फिर स्वच्चता भी करनी ही होगी और एक दिन एक पल नहीं एक पीड़ी नहीं हर पीड़ी को करनी होगी यूग वह काम है आज जब हर देश वासी स्वच्छता को अपना दाईत्व समगता है करतब बे समगता है तो साथियों मेरा इस देश की वासियों पर इतना फरोसा है कि परिवर्तन सूनिस्चित है देश का चमकना ये सूनिस्चित है स्वच्चता का मिशन एक दिन का नहीं यह पूरे जीवन का समस्कार है हमें इसे पीड़ी दर पीड़ी आगे बढ़ाना है स्वच्चता हर नागिरी की सहज प्रबृत्ति होनी चाहिए यह हमें हर रोज करना चाहिए